अगर आज के देट में देख लेंगे आप तो जितना नुकसान सनातन का और हिंदुतु का भाजपा ने किया कंगरिस नहीं किया और जो नुकसान जो नदियों के किनारे बन रहें उसमें आयों ने संध्यान लेकर डियमों को लिखता हुआ है जिलादीकारी कारवाई करने को किया नहीं होते तो यह समझा जा सकता है कि क्यों नहीं हो रहे हैं यह नेताओं का प्रेसर है और आप यह देखिए कि यहां जो 62 भीगा है उसमें धाइकोर्ट की डबल बेंच ने आदेस दे दिया है नगर आयुकसाप खाली नहीं करवा रहे हैं वह सिंगल बेंच के आदे को यह सोचना पड़ेगा कि हमारे लोगों को यह हो क्या रहा है हम कब से यह लोगों को पहाड में जु ऐसक्रख्या जमीन लेने से क्यों के झाल लिमी्टेड प्रेट में जिस चाति करे। तो इससे बड़ा उधारन क्या हैodka हिंदुों को खते करने के लिए इन्हुने पूरी आजादी दे दिया है और यहां जितनी चाहे उतनी जमीन खरीज ले लेंड जहाद कोन करा रहा है भार्ती जंता पार्टी तो करा रही है लेंड जहाद नहीं तो restriction क्यों नहीं लगाती हमारे लोगों को बचाने के लिए कोई restriction उठाया कि उसमें जब उत्तरप्रदेश के जमाने से लागू था उत्तरप्रदेश में तो कोई दिक्कत नहीं हुई उत्राखंड में भी इतने 18 सालों में कोई दिक्कत नहीं हुई तो यह जो सनाजन संस्कृति और हिंदू संस्कृति को बचाने की बात कर रहे हैं दर इस लीविन को आप दे रहे हैं प्रोचसान कांग्रेस नहीं दे रही तो यह सोचने की बात है कि आप क्या कर रहे हैं आप समाज में क्या पहला रहे है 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 की